स्वागत है आप सभी का Technical Bichaar चैनल में। एंड आज मैं कंपेयर करने वाला हूँ दो फ्लैगशिप को, जो है OnePlus ten Pro and Realme G T two Pro.
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
मैंने बजट रेंज में बहुत सारे जो कंपैरिजन है वो कर लिया है, तो अभी वक्त है दो फ्लैगशिप को लड़ाने का।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
तो सबसे पहले शुरू करते हैं OnePlus ten Pro and Realme G T two Pro के प्रोसेसर को लेकर कंपैरिजन। एंड यहाँ पर आपको दोनों में ही Qualcomm Snapdragon eight Gen one का प्रोसेसर मिल जाता है, जो है इस साल का फ्लैगशिप प्रोसेसर है Qualcomm की तरफ से। एंड दोनों में ही जो क्लॉक स्पीड मिलता है वो है थ्री गीगाहर्ट्ज़। यहाँ पर जो कोर्स यूज़ किया गया है वो एक है कॉर्टेक्स सिक्स टू, तीन है cortex seven one zero and चार है कॉर्टेक्स फाइव वन जीरो। उसके साथ आपको बहुत दमदार जी पी यू भी मिल जाता है जो है एड्रीनो सेवन थर्टी। एंड ये जो सी पी यू है वो फोर नैनोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस पर आधारित है, इसीलिए आशा करते हैं कि थोड़ा पावर एफिशिएंट भी होगा। लेकिन इस साल जो भी मोबाइल एट जेन वन के साथ आया है वो सभी हीट होता है थोड़ा, इसीलिए कूलिंग सिस्टम भी बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। प्रोसेसर के बाद आता है डिस्प्ले। तो यहाँ पर OnePlus ten Pro and Realme G T two Pro में एकदम सेम डिस्प्ले मिलता है, six point seven inch two K full full H D नहीं, two K two K super AMOLED screen with one twenty hertz refresh rate and L T P O two point zero technology. And यहाँ पर जो पैनल यूज़ किया गया है वो टेन बिट का पैनल है, इसीलिए वन बिलियन के आसपास ये कलर प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो बहुत ही कलर एक्यूरेट पैनल है। मल्टीमीडिया कंजप्शन इन दोनों मोबाइल के साथ ही आपका बहुत अच्छा होगा। एंड यहाँ पर जो पी पी आई है वो भी बहुत ही हाई है, तो क्रिस्टल क्लियर पिक्चर ये आपको प्रोवाइड करेगा। लेकिन OnePlus ten Pro में जो टच सैम्पलिंग रेट है वो थोड़ा सा कम है, फोर एट्टी हर्ट्ज़। वहीं पर जो Realme G T two Pro है वहाँ पर आपको जो टच सैम्पलिंग रेट मिलता है वो है थाउजेंड हर्ट्ज़, तो एकदम इंस्टेंट टच रिस्पॉन्स जो है वो Realme के साथ आपको मिलेगा। And fourteen hundred nits peak brightness है, इसीलिए आउटडोर विजिबिलिटी भी बहुत ही अच्छा होगा इन दोनों मोबाइल के साथ। डिस्प्ले के बाद आता है camera. And OnePlus ten Pro में आपको रियर में अड़तालीस मेगापिक्सल का मेन कैमरा आता है, जिसके साथ जो सेंसर मिलता है वो है Sony I M X seven eight nine and fifty megapixel का अल्ट्रा वाइड कैमरा आता है, जिसके साथ जो सेंसर मिलता है वो है सैमसंग का J N one and eight megapixel का टेलीफोटो कैमरा भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। एंड उसके साथ ही जो सेल्फी कैमरा है वो है थर्टी टू मेगापिक्सल का, वहाँ पर भी आपको Sony I M X six one five का जो सेंसर है वो मिल जाता है। And Realme G T two Pro में रियर में जो कैमरा आता है वो है फिफ्टी मेगापिक्सल का with Sony I M X seven six six. And जो अल्ट्रा वाइड कैमरा है वो फिफ्टी मेगापिक्सल का आता है, वो है सैमसंग का जे एन वन सेंसर के साथ। एंड थ्री मेगापिक्सल का माइक्रोस्कोप सेंसर भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। उसके साथ ही यहाँ पर भी सेल्फी कैमरा जो मिलता है वो थर्टी टू मेगापिक्सल का है, लेकिन यहाँ पर कौन सा सेंसर यूज़ किया गया है वो मुझे पता नहीं है, आपको अगर पता हो तो कमेंट में बता सकते हो। एंड मुझे लगता है OnePlus ने इस साल हैसलब्लैड के साथ जो पार्टनरशिप किया है इसीलिए एंड जो I M X seven eight nine sensor है उसका साइज़ बहुत ज़्यादा है, थोड़ा सा ज़्यादा है, थोड़ा सा बड़ा है I M X seven six six sensor से, इसीलिए वो ज़्यादा लाइट कैप्चर करेगा एंड जो फोटो एंड वीडियो आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। एंड दोनों में ही आपको ओ I S का सपोर्ट एंड ई I S का सपोर्ट मिल जाता है, तो फोटो वीडियो दोनों में ही बहुत ही स्टेबल आएगा। मुझे लगता है माइक्रोस्कोप कैमरा जो रियलमी ने जी टी टू प्रो में दिया है उससे आप माइक्रोस्कोप फ़ोटोज़ तो खींच सकोगे, लेकिन वो सेंसर ज़्यादातर अनयूज्ड ही रहेगा। उससे ज़्यादा आप टेलीफोटो लेंस को यूज़ कर सकते हो क्योंकि वहाँ से आप जूम कर सकते हो। तो कैमरा के मामले में Oneplus ten Pro मेरे लिए चैम्पियन है। कैमरा के बाद आता है battery and OnePlus ten Pro and Realme G T two Pro दोनों में ही आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर जो प्रोसेसर यूज़ किया गया है वो थोड़ा सा पावर हंग्री है, तो मुझे लगता है एक दिन तो आराम से चल जाएगा, लेकिन डेढ़ दिन तक चलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन आपको ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट करने के लिए वन प्लस में Oneplus ten Pro में आपको अस्सी वाट का चार्जिंग मिल जाता है, जो वायर्ड चार्जिंग है वो आपके फ़ोन को अबाउट थर्टी मिनट में फुल कर देगा। एंड उसके साथ Oneplus ten Pro में आपको फिफ्टी वाट का वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है, जो आपके फ़ोन को फोर्टी सेवन मिनट में फुल कर देगा। लेकिन Realme G T two Pro में आपको फास्ट चार्जर जो मिलता है वो है सिक्सटी फाइव वाट का। यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग का कुछ सपोर्ट नहीं है, इसीलिए आपको वायर्ड चार्जिंग से ही काम चलाना पड़ेगा, जो आपके बैटरी को zero to hundred percent forty five minute में फुल कर देगा। एंड मुझे लगता है बैटरी के मामले में OnePlus ten Pro Realme G T two Pro से अच्छा है। बैटरी के बाद आता है RAM and storage. And OnePlus ten Pro and Realme G T two Pro में आपको बिल्कुल ही सेम कॉन्फ़िगरेशन मिलता है रैम एंड स्टोरेज के मामले में। Eight G B plus twelve G B का जो रैम कॉम्बिनेशन है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। एंड जो रैम टाइप है वो है L P D D R five. And storage भी यहाँ पर one twenty eight G B and two fifty six G B का मिल जाता है। एंड स्टोरेज जो टाइप है वो है U F S three point one. तो दोनों में ही आपको रैम एंड स्टोरेज एकदम टॉप क्लास देखने को मिलेगा। एंड उसके साथ जो प्रोसेसर है वो भी बहुत ही फास्ट है, इसलिए दोनों में ही परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल टॉप नॉच मिलेगा। लेकिन यहाँ पर दोनों में ही आपको एक्सपेंडेबल स्टोरेज का ऑप्शन नहीं मिलता है। आजकल जो फ्लैगशिप फ़ोन आ रहा है वहाँ पर आपको एक्सपेंडेबल स्टोरेज का ऑप्शन नहीं मिलता, लेकिन base variant one twenty eight G B का है, तो मुझे लगता है ज़्यादा कुछ दिक्कत यहाँ पर नहीं होगा। रैम एंड स्टोरेज के बाद आता है सॉफ्टवेयर, यानी कि user interface U I. OnePlus ten Pro में हमेशा की तरफ one oxygen O S twelve मिलता है with latest Android twelve. And Oxygen O S Oppo से इंटीग्रेशन जब से हुआ है ओप्पो वन प्लस का, तब से जो सॉफ्टवेयर है वहाँ पर बहुत ज़्यादा काम हुआ है। एंड जो ऑक्सीजन ओ एस है वो थोड़ा सा कलर ओ एस जैसा लगने लगा है। एंड जो pure experience OnePlus provide करता था उसके जैसा नहीं रह गया है। लेकिन फिर भी यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर है वो काम चलाऊ है एंड आपको पसंद ही आएगा, आप ज़्यादा कुछ नोटिस नहीं कर पाओगे जो नॉर्मल यूज़र है वो सब लोग। एंड यहाँ पर आपको अपडेट भी प्रॉपर मिलता है क्योंकि वन प्लस का जो अपडेट का रिकॉर्ड है वो बहुत ही अच्छा है। And Realme G T two Pro में आपको Realme U I three point zero मिलता है विथ एंड्रॉइड ट्वेल्व। एंड यहाँ पर भी आपको तीन साल का जो मेजर एंड्रॉइड अपडेट है वो आपको मिलेगा। अगर अदर फीचर्स का बात करें तो OnePlus ten Pro and Realme G T two Pro में दोनों में ही आपको ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर मिल जाता है, लेकिन दोनों में ही आपको three point five M M jack का सपोर्ट नहीं मिलता है। एंड दोनों में ही आपको एक्स लीनियर मोटर का जो सपोर्ट है वो आपको मिल जाता है, जिसके साथ आपको जो हैप्टिक्स का एक्सपीरियंस होगा वो बहुत ही अच्छा होगा। यानी कि वॉल्यूम बटन अगर आप क्लिक कर रहे हो तो आपको डिफरेंट रिस्पॉन्स मिलेगा। एंड अगर आप कीपैड में कि जो गूगल कीबोर्ड है वो आप यूज़ करें वहाँ पर आपको डिफरेंट एक्सपीरियंस मिलेगा। तो बहुत ही अच्छा हैप्टिक्स का जो एक्सपीरियंस है वो दोनों में ही आपको मिलेगा। एंड उसके साथ दोनों में ही आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, लेकिन Oneplus ten Pro में आपको फुल ग्लास बिल्ड देखने को मिलता है। And Realme G T two Pro में यहाँ पर एक मटेरियल पेपर जैसा मटेरियल यूज़ किया गया है, जो आपके जो मोबाइल है, मोबाइल का बैक है वो थोड़ा सा एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो जाता है। लास्ट में आते हैं प्राइस की तरफ। And OnePlus ten Pro का जो eight plus one twenty eight G B का प्राइस है वो है sixty six thousand nine hundred ninety nine and twelve G B plus two fifty six G B का जो प्राइस है वो है seventy one thousand nine hundred ninety nine. And Realme G T two Pro में आपको eight plus one twenty eight G B का जो वेरिएंट मिलता है वो है forty nine thousand nine hundred ninety nine में। And twelve plus two fifty six G B का वेरिएंट का जो प्राइस है वो है fifty seven thousand nine hundred ninety nine. Last में आते हैं प्रोज एंड कॉन्स की तरफ। And OnePlus ten Pro में आपको प्रोज में मिलता है curved AMOLED screen, full glass build, जो आपके मोबाइल को बहुत ज़्यादा प्रीमियम लुक देगा। एंड OnePlus का जो ब्रांड वैल्यू है वो Realme से कहीं ज़्यादा है। एंड इस प्राइस सेगमेंट में Oneplus ten Pro ही सबसे अच्छा तो नहीं कह सकते, लेकिन ब्रांड वैल्यू को अगर नज़र में रखे तो अच्छा स्मार्टफोन है। लेकिन इस आपका जो Oneplus ten Pro का जो प्राइस है वो बहुत ही हाई है। एंड OnePlus eight में जो जितना प्राइस था एंड OnePlus nine में वो उससे ज़्यादा था एंड OnePlus ten Pro में उससे भी ज़्यादा है। तो प्राइस OnePlus दिन ब दिन बढ़ा जाता है। एंड यहाँ पर आपको जो प्राइस ज़्यादा देखने को मिलेगा। वहाँ पर आपको Realme G T two Pro में प्रोज में मिलता है फ्लैट एमोलेड स्क्रीन, यानी कि अगर आपका फ़ोन साइड से गिर भी जाए तो स्क्रीन में कुछ नहीं होगा, लेकिन OnePlus को हो सकता है। And one Realme G T two Pro में आपको एनवायरनमेंट फ्रेंडली मटेरियल का यूज़ किया गया है, जो है पेपर लाइक जो टेक्सचर आपको मिल जाता है बैक में वो। एंड यहाँ पर आपको जो टच सैम्पलिंग रेट है वो बहुत ही हाई मिलता है। एंड यहाँ पर आपको कॉन्स जो मिलता है वो यहाँ पर आपको टेलीफोटो लेंस नहीं देखने को नहीं मिलता है, इसीलिए एंड माइक्रोस्कोप सेंसर जो मिल जाता है वो आपका ज़्यादा प्रैक्टिकल यूज़ में नहीं काम आएगा। ज़्यादातर आप लोग टेलीफोटो लेंस को ही प्रेफर करता है एंड टेलीफोटो जो लेंस है वही आप यूज़ करोगे। एंड ब्रांड वैल्यू जो है वो OnePlus जैसा नहीं है Realme का। एंड इस प्राइस सेगमेंट में OnePlus ही ज़्यादातर चलता है। एंड यहाँ पर आपको बैक में ग्लास देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपको एक प्रीमियम फ्लैगशिप फ़ोन लेना है तो आप Oneplus ten Pro के साथ जा सकते हो, लेकिन आपको अगर आ, सेम फीचर्स के साथ एक सस्ता फ़ोन लेना है तो आप Realme G T two Pro के साथ जा सकते हो।
तो ये था Realme G T two Pro and OnePlus ten Pro के बीच में एक डिटेल कंपैरिजन। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। आज के वीडियो के लिए इतना ही, नमस्ते।